नमस्कार दोस्तों कोरोना के इस काल में जहां लोगों को जान बचानी मुश्किल पड़ रही है जहां लोग महीनों से घरों में बंद हैं काम धंदे बंद करके बैठे हुए हैं बेरोजगार हो रहे हैं अपने कामों का कारियों का नुकसान करा रहे हैं अपने बिजनेस का नुकसान करा रहे हैं ऐसे दोर में भी कुछ कमीने लोग हैं जो अपनी हरकतों से बाज नहीं आते मोका परस्ती इन लोगों की रगरग में बसी हुई है और आज मैं इस वीडियो में जिन मामलों के बारे में आपको बताने जा रहा हूँ वो इस कोरोना काल के चंद गिने चुने भरष्टाचार के मामलों में से एक है और ये किसी एक स्टेट की बात नहीं है कई स्टेट ऐसी हैं जहां पर कोरोना के इस काल में भरष्टाचार हुआ है और इस ब्रस्टाचार में सफेद पोश लोग भी सामिल हैं और हमारे करफ्ट अधिकारी अफसर भी शामिल हैं सबसे पहले बात करूँगा हिमाचल परदेश की हिमाचल परदेश में बीजेपी के जो अध्यक्स अभी थे राजीव बिंदल उन्होंने अभी हाली में स्तिफ़ा दिया और उनके स्तिफ़े देने के बाद ये परकरण पूरे देश में हाइलाइट हो गया और हाइलाइटिड इस परकरण के बाद ऐसा लगने लगा कि जैसे राजीव बिंदल इस ब्रश्टाचार में शामिल है लेकिन ऐसा है नहीं कुछ और मामला है मैं बताता हूँ हुआ क्या है वहाँ पर क्या हुआ कोरोना के सकाल में हिमाचल परदेश की सरकार ने सभी शहरों में जिलों में PPE किट्स वगएरा खरीदने के लिए एक कॉंटेक्ट्स जारी जगिये थे और लगबग 40 कंपनियों ने टेंडर्स में भाग लिया था और मुहाली की एक फर्म बायो एड जिसका नाम है उसे टेंडर मिला था और 9 क्रोड रुपे का ओर्डर मिला था के आप PPE किट्स जो डॉक्ट्रों के लिए स्वास्ते कर्मियों के लिए आती हैं शुरक्षा किट्स उसकी आप सप्लाई करेंगे और इस मामले में हुआ ये कि एक अधिकारी के और एक दलाल के बीच का एक ओडियो क्लिप वाइरल हो गया और इसके बाद सारा मामला बवाल मच गया ये गटना ज़ादा दिन की नहीं है 20 मई से 27 मई के बीच का ये सारा कुछ गटना करम है और ये जो audio clip viral हुआ ये वहां के स्वास्त निदेशक का और बायो कंपनी के दलाल का था डॉक्टर एके गुपता जो डिरेक्टर आफ हेल्थ थे और प्रत्वी सिंग नाम का ये दलाल इनका एक audio clip था और इसमें प्रत्वी सिंग ये कहता हुआ सुनने में आया कि उससे 5 लाख की दलाली मांगी गई है और ये काम नहीं होने दिया जा रहा है और ये मामला उसके बाद जब प्रकाश में आया तो उसके बाद बताय जाता है कि इसका जो खत है वो परधान मंतरी आफिस तक भी पहुँचा और जब मामला PMO तक पहुँच गया तो PMO ने इसका संग्यान लिया और हिमाचल परदेश के मुख्या मंतरी जैराम ठाकुर ने इसमें विजिलेंस डिपार्टमेंट को एक्टिव कर दिया और विजिलेंस डिपार्टमेंट ने इस ओडियो क्लिप के आधार पर एक गुपता और प्रत्वी सिंग को गिरफ्तार किया हाला कि अब यह बात सामने आ गई है कि प्रत्वी सिंग ने यह कहा है कि सर पाँच लाख रुपे की विश्वत की बात तो जुरूर हुई थी लेकिन यह पाँच लाख रुपे अभी दिये नहीं गए थे यानि कि रिश्वत एक गुपता ने ली नहीं थी बैलाल एक गुपत बिंदल से बताया जाने लगा कई और इस तरह के मामले सामने आने लगे और जब इस मामले ने तूल पकटना शुरू किया तो राजीव बिंदल को अथ्था खार कर इसमें इस्तीफा देना पड़ा है। ये त्याग पत्र दे दिया और अब जब त्याग पत्र राजीव बिंदल ने दे दिया है तो मामला पॉलिटिकल भी होता जा रहा है। विपक्स इसमें दबाव बना रहा है जैराम ठाकूर पर जो की वहां के चीफ मिनिस्टर है। दूमल की वहां सरकार हुआ करती थी अलगबग 10 साल पहले उसमें स्वास्ते मंत्री थे। उसमें भी कुछ गोटालों की बात चली थी और उन्हें उस्तीफा दे दिया था इसी तरीके से। इसके बाद 2017 में जब बीजेपी की ये सरकार बनी थी तो राजी बिंदल विदान सबाद द्यक्स बने थे। सीनियर आदमी होने के ना थे। और बाद में उन्हें अभी इसी साल जनुवरी में ज्यागपत्र देकर पार्टी का द्यक्स बनाया गया था। पहराल इस मामले में हिमाचल परदेश की सरकार ने जाच की बात कही है। पंजाब में एक गोटाला हुआ है। पंजाब में कैप्टर अमरिंदर सिंग की सरकार इस गोटाले में घिर गई है। और वहाँ पर भी यही PPE किट्स और N95 जो मास्क आते हैं पढ़िया क्वालिटी के। उनको लेकर यह मामला हुआ है। और उसमें आरोप यह लगाया ज थे और इन घटिया क्वालिटी के मास्क को डॉक्टरों ने इस्तेमाल करने से मना कर दिया और इसी बात को लेकर बवाल हो गया है। वहाँ के डॉक्टर एस्चूसियंससन इसके खिलाफ हो गई थी। और यही वज़या है कि अब इस मामले में मामले ने तूल पगड़ा है और फिलाल बाफ ही है कि उनकी वहाँ के जो स्वास्त मंत्री हैं पंजाब के उन्होंने ना तो इसमें कोई इस्तीफा दिया है ना ही इसमें कोई जाच बैठाई गई है उनका कहना है कि क्वालिटी जरूर कुछ थोड़ी सी खराब हो सकती है लेकिन वो गटिया बिलकुल नहीं थे जबकि विपक्षी दल शिरूमणी अकालिदर लगातार दबाव बना रहा है कि कैप्टन अमरिंदर इस मामले में जाच करा है और विपक्षी दलो का तो ये भी कहना है कि कैप्टन अमरिंदर की अपने मंतियों से बात ही नहीं होती है ना उनकी बनती है और ना व लोटाला ये हुआ है कि हरियाना से जो शराब है आसपास के स्टेट्स में बंद थी शराब की दुकाने पंजाब में बंद थी गुजराद में बंद थी और उत्तर परदेश में बंद थी उसके बावजूद भी हरियाना से भारी मातरा में शराब इसमगल होकर इन परदेशो में जाती रही और बताया जाता है कि इसकी वज़े से लगबग एक हजार करोड रुपे के राजसु का नुकसान हरियाना की शरकार को हुआ है इसमें एक सीनियर पुलीस अफसर को गिरफतार भी किया गया है कुछ और पुलीस अफसरों के एक हैसाइटी का गठन किया है और इस मामले की जाच कराई जा रही है नरेंदर मोदी का गुजरात वो भी अचूता नहीं रहा है वहाँ पे एक फरजी वेंटिलेटर गोटाला हुआ है और यहां तक की का जा रहा है कि वहाँ पर जो मुख्यमंत्री विजरूपानी है उनके जानने वाले एक बिजनसमेन ने वेंटिलेटर हॉस्पिटल के लिए दिये लगबग 900 मसीने लगाई गई और खा गया कि वेंटिलेटर हैं और बाद में स्वास्ते विबाग के डॉक्टरों ने और दिकारियों ने वहाँ जान्च की तो पता लगाँ वेंटिलेटर नहीं कुछ और ही निकले यह तो बहुत बड़ा मज़ाग है और अब इस मामले में भी जाँच की मान की जा रही है यह का जा रहा है कि जो ड्रक्स कंट्रोलर है उनसे लैसेंस भी नहीं लिया गया था और उसके बावजूद भी कैसे आपने यह मशीने लगनी दी तो दोस्तों एक के बाद एक गोठाले आ रहे है हिमाचल परदेश में एक और गोठाले पेशले दिनों हुआ था उसमें मैसर्स ललित कुमार नाम की एक सप्लायर कंपनी है उसने हैंड सैनिटाइजर हैंड वाश सप्लाई किये थे और बताया जाता है कि जिस कंपनी को यह कॉंटेक्ट दिया गया था उसका भी कोई लैसेंस नहीं था और ड्रक आच चल रही है दोस्तो शर्म की बात है सब लोग मर रहे हैं लोग बेरोजगार हो रहे हैं और यह अफसर और यह नेता पैसा कमाने का कोई मोका नहीं छोड़ रहे हैं हम तो दूआ यही करेंगे के गाइदे से इन लोगों को कोरोना होना चाहिए और इन में से कोई जिंदा नहीं बचना चाहिए जिसने ऐसे काम किये है कोरोना के इसकाल में जहां तमाम लोग मदद को सामने आ रहे हैं हमारे क्रिकेटर्स, फिल्म स्टार, आप लोग, हम लोग, हम जैसे लोग, मीडली क्लास लोग, हम सब लोगों ने PM केर फंड में पैसा दिया है और ये लोग इस तरह से मिश्यूज करवा रहे हैं सरकारी पैसे का, इन लोगों को करोना होना चाहिए और इन में से एक भी जिन्दा नहीं बचना चाहिए बस यही कहने का मेरा दोस्तों इस वीडियो का उदेश्यता मैं नहीं जानता के कौन सही है, कौन गलत है जो जानकारी थी मैंने आपके सामने जस्की तस रख दी, ये सरकार का और सिस्टम का काम है कि दोश्यों को गिरफतार किया जाए, उनके खिलाफ कार रवाई की जाए ये आपका हमारा काम नहीं है, लेकिन जो जनता के साथ बुरा करेगा, जो इस देश के लोगों के साथ गदारी करेगा, उसे जिन्दा नहीं छोड़ा जाना चाहिए, उसे सज़ा जरूर होनी चाहिए और मैं तो दूआ करूँगा कि इन सब को कोरोना हो जाए और ये तिल तिल कर मरें, देखते रहे हर्ष की बात लाइव, नमस्कार अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो हमाया चनल हर्ष की बात लाइव सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन प्रस करें